जो flagship species होते हैं, वो काफी popular species होते हैं, example के तोर पर tiger, snow leopard, giant panda, यह जो species हैं, यह flagship species हैं, और यह जो हैं, symbols के रुपने उप्योग के जाते हैं, fund इखटा करने के लिए, conservation के परपस के लिए, और लोगों के बीच में awareness फैलाने के लिए, जो WWF है, वो giant panda का image यूज करता है, तो जो giant panda है, वो एक तरह से WWF के लिए ambassador का काम कर रहा है, जो giant panda है, वो जो है representative के रूप में काम कर रहा है, लोगों के बीच में awareness फैलाने के लिए, तो जो giant panda है, एक ऐसा animal है, जो काफी popular है, तो ऐसे animals जो popular होते हैं, और उनका उप्योग किया जाता है, ambassador के रूप में, conservation purposes के लिए, और flagship species बोलते हैं,